पंजाब के मुख्यमंत्री सिमान प्रकाशी जी बादल उपमुख्यमंत्री सिमान सुख्वीर जी केंद्र में मंत्री प्रश्यत के मेरे साथी स्रिमती हर्शिमरत जी सिमान विजय सांपला जी पंजाब सरकार के मंत्री सिमान मदन मोहन जी सांसद में मेरे साथी प्रेम सी चंदु माजरा जी सांसत, सिवान डीन्ट साजी, सिख गुर्द्वारा प्रबन समित्र के द्रेक्ष, सिवान के एस बंडुगर जी और विशाल संख्या में पधारे हुए सभी प्यारे भाईयों और बहनों गुरु गोविन्सी जी महराज की कर्मभुमी अते, खाल्से दी जन्मभुमी से आननपूर सायब विखे हो रहे इस कारकम बीच आईया सारिया साथ संगतानू फते अर्च करदा हाँ वाहे गुर्जी का खाल्सा वाहे गुर्जी की फते दस्वे पात्सा स्री गुरु गोविन्सी जी महराज के 350 प्रकास उत्सव को पुरा देश मना रहा है भारत सरकार ने भी गुरु गोविन्सी जी का महराज का संदेश हमारी नई पीडी को पहुँचे देश के कौने में कौने में पहुँचे इस बात पर बल देते हुए पुरे देश में सरकार की तरब से भी साड़ों तीन स्वबा प्रकास परव बनाने का ताइक गिया है आने वाले दिनों में पत्ना साहब में भी बहुत बड़ी संग्यत होने वाली है और भारत सरकार ने जो भी इस प्रकास परव के लिए पत्ना साहब जाना चाहते हैं रेलवे की सुविदा उपलब्द कराने की वबस्ता भी की है ताकि हर कोई जो जाना चाहता है आसानी से वहाँ पहुँच सके भाईयो बैनो इस मेरा सो भाग रहा कि पंजाब की धर्ती पर कई वर्षों तक मुझे काम करने का अवसर मिला था और उसके कारण आननपूर साप की इस पवित्र धर्ती पर आकर के मत्था टेकने का मुझे बार बार अवसर मिलता था मेरा ये भी सो भाग है कि जब अटल भ्यारी वाजपई जी यहां आये थे उस समय मुझे भी उनके साथ संगत पर सरीख होने का सवभाग मिला था प्रधान मंत्री बनने के बाद आज पहली बार और एक पवित्र प्रकाश पर्वक के समय इस पवित्र धर्ती को नमन करने का मुझे सवभाग मिला है यह वो धर्ती है जहां 28 साल तक गुरु गोविन सीजी ने त्याग, बलिदान, तफस्या, वीर्ता पुरे समाज को खड़ा करने का एक बगीरत प्रयास किया था मेरा इस धर्ती से नाता मैं हमेशा कहता हूँ मेरा यहां खुन का रिस्ता है खुन का रिस्ता इसलिए है कि मेरा जन्म गुजरात की धर्ती पर हुआ कारे करने का सौभागी यहां मिला लेकिन गुरू गोविन सींजी के जो पंजब प्यारे थे उसमें एक गुजरात के ध्वारीका से थे और इसलिए और जैसा अभी बादल साब बता रहे थे देश की एकता एक गुरू गोविन सी महराज के मन में प्रांध्विक्ता थी अर जैसे पंजब प्यारे भी हिंदुस्तान की चारों दिशाओं से परतिनीतित्व कर रहे थे उसमें एक गुजरात से थे मुझे स्वाभाविक अनुभव होता है अनुभूती होती है कि मेरा कोई खून का रिस्ता है और ऐसे समय इस महान बलिजानी परंपरा को प्रणाम करने का नमन करने का सोभागी मिले तब देश में भी जात पात के खिलाब उस जमाने में गुरु गुबिन सीजी महराच सब की एकता के लिए प्रकर रहते थे उच नीच का विरोध करना पंथा पंथ का विरोध करना सब को एक साथ चलने का मानस को मानस के रुप में मानने का ये महान परंपरा उन्होंने जी करके दिखाई थे उस कालखंड को देखे पूरा परिवार बलिदान ऐसा बौंसदानी शाहिद इतिहास के जरोखे में कहीं नजर आ सकता है जो गुरु गुविन सी महराज ने अपने जीवन से करके दिखाया था और उस कालखंड को देखे एक तरब भैंक कर क्रूरता थी जुल्म थे अत्याचार थे गुरु गुविन सी महराज का मार्ग एक तरब क्रूरता तो दूसरी तरब भीरता का था उन्होंने भीरता का मार्ग लिया जब सामान ने में भीरता पैदा करने का प्रयास किया प्रूरता का मुकाबला कुरूरता से नहीं कुरूरता का मुकाबला वीरता से करने का संदेश गुरु गुविन सी महराज ने दिया आज जब देश की एकता अखिंडता शांती एकता सद्भा इस मंत्र को हमें जीना भी है और नई पीडी को जीने के लिए प्रेरिद भी करना है बिखराओं कने वाले लोगों की संख्या कम नहीं होती लेकिन एकता करने वालों का ताकद भी अनेक गुना होता है ये महान परंपरा हमें एकता का मार दिखाती है सदभावना का मायर दिखाती है सेवा का रास्ता बताती है अगर त्याग है बलिदान है तो सेवा भी उच्च कोटी की है ऐसी इस महान परंपरा के समय 350 वर्षवे प्रकास पर्व के निमित गुरु गोविन सी बहराज के चलना में वन्नन करता हूँ उनके त्याग बलिदान को नमन करता हूँ और पुरा देश आने वाली पीडिया इन महापुरुशों के वचनों को जाने, समझे, जीने का प्रयास करे इसके लिए इस प्रकास पर्व हमें नित्य नुरंतर प्रकास देता रहे इसी एक प्रार्षणा के साथ मुझे संगत के बीच आने का अवसर मिला गुरुगर्ण साहब का सामने मत्था टेकने का सौभागी मिला आप सबने मेरा स्वागत सम्मान किया आप सबका मैं रुदय से अभिनदन करता हूँ, आभार वेक्त करता हूँ वाए गुरुजी का आज खाल सा वाए गुरुजी के भपे वाला इसा नहाँ रादियाकान